प्रेशर को मतलब कि जो BP है उसे आम तोर पर आराम से लिया जाता है जो BP कफ होता है उसे बाइसेप्स मसल पर बांदा जाता है और ब्रैंकिल अर्ट्री पर स्टेथोस्कोप को लगाकर ब्लेड प्रेशर को लेते हैं लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप blood pressure को tango से कैसे ले सकते हैं और बहुती simple process है और procedure है जिसे मतर एक बार आप देखने से सीख जाएंगे कि blood pressure को tango से कैसे लिया जाता है तो welcome back guys मैं हूँ आपका दोस्त और host सनी कुमार और आपका हमारे YouTube चलन पर एक बार फिर से है बहुत-बहुत स्वागत है और guys सिद्धा ही मैं आपको procedure करके दिखाता हूँ और जड़ा time waste नहीं करते let's dive into it simple process है आपने जो यह BP कफ है इसको आपने देखिए यहां पर यहां पर ऐसे बानना है जो BP का कफ है और जो यह line है ना यह जो आपको दो pipe दिख रही है आपने बिल्कुल middle में रखना है यह जो यह जो अंगुठा है ना ठीक है बिल्कुल इसकी seed में हो दोनों की दोनों यह जो pipes हैं और उसके बाद यह जो हमारा stethoscope है ठीक है जो usually मैं लेता हूं जिसका अज़ी को आपने देखा भी होगा तो यह जो stethoscope है आपने एक मिनट यहां पर लगाना है देखिए यह जो side आप देख रहे हैं यहां पर stethoscope को लगाना है ओके और फिर यहां पर इसको टाइट करना है और बल्ब को दबाना है और जो मरकरी है हमारा यह देखिए यह जो मरकरी है यहां पर यह जा रहा है दीरे दीरे और यहां पर जो pulse है वो नहीं सुना ही दे रही और मैं धीरे दीरे छोड़ूंगा pressure और यहां पर 110 feel हो रहा है मुझे दुबारा देख लेती है तो यहां पर 110 by 70 blood pressure है यहां पर आप stethoscope को लगा कर चेक कर सकती है या फिर यहां पर भी आप चेक कर सकती है stethoscope को तो मैं यहां से भी चेक कर लेता हूँ तो यहां पर जो mercury है एक बार फिर से उपर जा रहा है pressure release करता हूँ और वही है same guys 110 by 70 blood pressure आ रहा है तो guys ऐसे किसी भी जो patient है उसका blood pressure आप टांगों से चेक कर सकती है okay साथ ही guys यह जो procedure में आपको बताया है यह अप थाई पर भी कर सकते हैं जो यह कफ है उसको आप थाई पर बांदिये और जो पॉपलेटिल आर्टरी है वहाँ पर stethoscope को लगा कर आप blood pressure को ले सकती है okay तो guys आज की जो वीडियो थी यह थी टांगों से blood pressure आप कैसे ले सकते हैं और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को like और share जरूर करें उन लोगों के साथ जो इस वीडियो को देखना चाहते हो साथ ही अगर आप हमारे channel पर नए है तो please comment कर ले तो guys मुझे दीजे इजाजत मैं मिलता हूँ आपसे अभी वीडियो में एक interesting topic के साथ तब तक के लिए stay healthy, stay fit